नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से आपके अपने YouTube channel Chunnu Gk centre पर। और आज का जो टॉपिक है वो भारतीय कला एवं संस्कृति भाग तीन है। तो चलिए इसको देखते हैं कि इसमें कौन-कौन सा प्रश्न पूछा गया है। ये SSC CGL, JSSC, JPSS, JPSC, BPSC, BPSC teacher vacancy के लिए या कि कोई भी सरकारी एग्जाम की जो आप तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाली है। तो पहला सवाल आप देख सकते हैं स्क्रीन पर है कि भारतीय वोकल म्यूजिक का प्राचीन रूप है, तो ध्रुपद, ठुमरी, गजल या दिए गए विकल्पों में से कोई नहीं। देखिए ये स्नातक स्तरीय एसएससी सीजीएल टायर वन परीक्षा में पूछा गया था नौ आठ दो हज़ार पंद्रह को। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन एक ध्रुपद। ऑप्शन एक ध्रुपद। ध्रुपद हिंदुस्तानी गायन संगीत का सबसे पुराना एवं भव्य रूप है। ऐसा कहा जाता है कि यह प्रबंध और ध्रुपद जैसे प्राचीन रूप से निकला है। ध्रुपद मुख्यतः एक भक्तिपूर्ण संगीत था और आमतौर पर ध्रुपद गायन में तानपुरा और पखावज के साथ एक या दो पुरुष गायक होते हैं। चलिए अगला सवाल, दादा साहेब फाल्के ने किस वर्ष अपनी पहली फीचर फिल्म तैयार की थी? तो देखिए दादा साहब फाल्के ने उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में राजा हरिश्चंद्र नाम की एक फिल्म बनाई जिसे भारत की पहली पूरी लंबाई वाली चलचित्र मानी जाती है। यह उनकी पहली फिल्म थी और वह एक भारतीय फिल्म निर्माता, निर्देशक एवं लेखक थे जो भारतीय सिनेमा के जनक के रूप में भी जाने जाते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा उन्नीस सौ तेरह ईस्वी। निम्न निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय लोक नृत्य है? मोहिनीअट्टम, कथकली, मणिपुरी, गरबा। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन चार, गरबा। कथकली, मोहिनीअट्टम और मणिपुरी नृत्य जो है ये भारत के आठ शास्त्रीय नृत्यों में से एक है, लेकिन गरबा जो है गुजरात का लोक नृत्य है। चलिए आगे बढ़ते हैं। गराड़ी डैश का एक लोक नृत्य है, मिजोरम का, पुडुचेरी का, गुजरात का या राजस्थान का? तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन टू, पुडुचेरी का।
ललित कला अकादमी किसके संवर्धन के लिए समर्पित है? तो देखिए, ललित कला अकादमी जो है या नेशनल एकेडमी ऑफ आर्ट यानी भारत की राष्ट्रीय उत्कृष्ट कला अकादमी है, जो चित्रकला, मूर्तिकला और लेखा चित्रकला को प्रोत्साहित करती है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन एक, ललित कला। या देश और विदेश दोनों में भारतीय कला का प्रचार प्रसार करने के लिए उन्नीस सौ चौवन में भारत सरकार द्वारा नई दिल्ली में स्थापित एक स्वायत्त संगठन है। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। चलिए, भारत में नृत्य, नाटक और संगीत के विकास को बढ़ावा देने की जिम्मेदारी निम्नलिखित में से किसकी है? ललित कला अकादमी, संगीत नाटक अकादमी, नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा या साहित्य अकादमी? तो देखिए, इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन टू, संगीत नाटक अकादमी का। निम्नलिखित में से कौन भारतनाट्यम की नर्तिका नहीं है? लीला सिम्पसन, सोनल मान सिंह, सितारा देवी, गीता रामचंद्रन। तो देखिए, सितारा देवी इसका राइट आंसर होगा। सितारा देवी शास्त्रीय कथक शैली की एक प्रसिद्ध भारतीय नृत्यांगना थी और उन्होंने 16 वर्ष की आयु में नृत्य प्रदर्शन किया, जिसे देखने के बाद रविंद्रनाथ टैगोर ने उन्हें नृत्य सामग्री की उपाधि प्रदान की और उन्हें आज भी कथक रानी के रूप में जाना जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आप देख रहे हैं भारतीय कला एवं संस्कृति भाग तीन। अगला सवाल है, चंडीगढ़ के प्रसिद्ध रॉक गार्डन का सर्जक कौन था? Khushwant Singh, Charles Corbusier, Edward Baker या नेकचंद क्या होगा? तो देखिए, इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन चार, नेकचंद। नेकचंद के बारे में जान लीजिए थोड़ा। सरकारी अधिकारी नेकचंद द्वारा निर्मित चंडीगढ़ का रॉक गार्डन एक स्थापत्य शैली में निर्मित गार्डन है, जिसकी शुरुआत उन्नीस में अपनी खाली समय में गुप्त रूप से की गई थी। इसे नेकचंद के रॉक गार्डन के नाम से भी जाना जाता है। वर्तमान में यह गार्डन 40 एकड़ से अधिक क्षेत्र में फैला हुआ है और यह गार्डन औद्योगिक और घरेलू अपशिष्ट सामग्रियों से मिलकर बना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बहुदेशी जो कि एक प्राचीन लेख है, उसमें उपस्थित कौन सी संगीतात्मक संरचना को लोक और शास्त्रीय संगीत में वर्गीकृत किया गया है? तो देखिए, इसका आंसर क्या होगा? वक्र, स्वरस, राग या टायट्स? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन तीन, राग।
राग जो है इसमें विदेशी भारतीय संस्कृति जो सॉरी शास्त्रीय संगीत पर आधारित एक शास्त्रीय संस्कृत पाठ है जो प्रत्यक्ष राग के विषय में बताता है और शास्त्रीय तथा लोक संगीत में भेद दिखलाता है और यह रागों को वर्गीकृत करते हुए मेला प्रणाली के आविर्भाव के लिए आधार प्रदान करता है। शब्द राग सर्वप्रथम तकनीकी संदर्भ में विदेशी में पाया गया है, जहां इसे सुंदर स्पष्टीकरण एवं शालीनता के साथ सामान्यतः लोगों को प्रसन्न करने वाली ध्वनियों के संयोजन के रूप में वर्णित किया गया है। चलिए अगला सवाल आप देख सकते हैं सेवेंटी वन नंबर कि कलारी पट्टू किस राज्य का मार्शल आर्ट है? कलारी पट्टू। तो देखिए कलारी पट्टू जो है ये आपका मध्य प्रदेश, मिजोरम, नागालैंड, केरल किसका है? तो देखिए कलारी पट्टी हो जाएगा केरल का। केरल का मार्शल आर्ट है या जिसकी शुरुआत केरल केरल में हुई थी और कलारी शब्द जो है सर्वप्रथम संगम साहित्य में पाया गया था, जिसका प्रयोग रण क्षेत्र और रणभूमि दोनों का वर्णन करने के लिए किया गया था। कलारी टाट शब्द युद्ध कर्तव्य को निर्दिष्ट करता है, जबकि कलारी गोझा कोझाई का अर्थ कायर होता है। अब चलते हैं अगला सवाल कि पांडवों द्वारा गुरु द्रोणाचार्य को गुरु दक्षिणा के रूप में निम्नलिखित में से कौन सा शहर दिया गया था? रावलपिंडी, नैनीताल, हस्तिनापुर, गुड़गांव। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन टू नैनीताल। नहीं, ऑप्शन टू नहीं होगा, नैनीताल नहीं होगा, गुड़गांव हो जाएगा, क्योंकि पौराणिक कथाओं के अनुसार पांडवों ने हरियाणा में स्थित गुरुग्राम को गुरु दक्षिणा के रूप में हमने अपने गुरु द्रोणाचार्य को दान कर दिया था, इसलिए इसे गुरुग्राम के रूप में जाना जाता था। लेकिन समय बीतने के बीतने के साथ साथ इसका नाम विकृत होकर गुड़गांव हो गया। और अप्रैल 2016 में बीजेपी के शासन वाली हरियाणा सरकार ने गुड़गांव का नाम बदलकर गुरुग्राम कर दिया। चलिए आगे बढ़ते हैं। माउंट आबू स्थित मशहूर दिलवाड़ा मंदिर निम्नलिखित में से किस समुदाय का पवित्र तीर्थ स्थल है? बौद्ध, जैन, सिख या पारसी? तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन टू जैन। राजस्थान के माउंट आबू में स्थित दिलवाड़ा के मंदिर अपने जैन मंदिर के लिए प्रसिद्ध है। इन जैन मंदिरों का निर्माण ग्यारहवीं और तेरहवीं शताब्दी के मध्य जैन धर्मानुयायी अनुयायी तेजपाल द्वारा कराया गया था। ठीक है, किसके द्वारा कराया गया था? जैन धर्मानुयायी तेजपाल के द्वारा। चलिए, पन्नालाल घोष निम्नलिखित में से कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? पन्नालाल घोष, देखिए इसमें आंसर हो जाएगा आपका बांसुरी, सितार, वायलिन, संतूर, क्या होगा? देखिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन एक बांसुरी। ठीक है ना, बांसुरी। पन्नालाल घोष को जो है अमल ज्योति घोष के रूप में भी जाना जाता है, ठीक है ना। और यह एक बा-, भारतीय बांसुरी वादक थे और अलाउद्दीन खान के शिष्य थे। चलिए आगे बढ़ते हैं। किस स्मारक को भारत का राष्ट्रीय स्मारक कहते हैं? India Gate, Gateway of India, Rajghat या लाल किला? तो देखिए इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन एक, इंडिया गेट। क्या हो जाएगा? इंडिया गेट, याद रखिएगा, ठीक है। आप चल इसको थोड़ा सा डिटेल में जान लीजिए कि इंडिया गेट, जिसे आरंभ में ऑल इंडिया वॉर मेमोरियल कहा, कहा जाता था, भारत का राष्ट्रीय स्मारक है। यह उन्नीस सौ चौदह इक्कीस के दौरान मारे गए अविभाजित भारतीय सेना के बेरासी हजार सिपाहियों की याद में निर्मित एक स्मारक है जो नई दिल्ली में स्थित है। इंडिया गेट पर तेरह हजार तीन सौ सैनिकों का नाम अंकित है और इसमें ग्रेट ब्रिटेन के कुछ सिपाहियों और अधिकारियों का भी नाम शामिल है। चलिए आगे बढ़ते हैं कि इब्राहिम अलकाजी निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में प्रसिद्ध शख्सियत है? हृदय शल्य चिकित्सा, सिविल विमानन, नाट्य मंच या चित्रकला? तो इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन तीन, नाट्य मंच। इब्राहिम अलकाजी बीसवीं शताब्दी के भारतीय नाट्य शैला के सर्वाधिक प्रभावशाली भारतीय निर्देशक और नाट्य प्रशिक्षकों में से एक है और वह नई दिल्ली स्थित नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के पूर्व निर्देशक हैं। यह एक प्रसिद्ध कला पारखी, संग्रहकर्ता और गैलरी मालिक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सतरिया किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? नृत्य है। देखिए सतरिया किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन तीन, असम का। चलिए आगे बढ़ते हैं। पंडित भीमसेन जोशी निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से संबंध रखते हैं? तो देखिए पंडित भीमसेन जोशी हो जाएगा आपका ऑप्शन तीन, शास्त्रीय संगीत का। रागिनी किस राज्य की लोकप्रिय गीत शैली है? तो रागिनी जो है ये हो जाएगा आपका ऑप्शन तीन, हरियाणा। लोकगीतों के संदर्भ में हरियाणवी संस्कृति काफी समृद्ध है, इन लोकगीतों को रागिनी कहते हैं। चलिए, अमृता शेरगिल एक प्रसिद्ध डैश थी, कौन थी? तो अमृता शेरगिल जो है एक प्रसिद्ध चित्रकार थी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कोलकट्टम और छोलिया नृत्य शैली किन दो राज्यों से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन टू, आंध्र प्रदेश और उत्तर प्रदेश। कोलकट्टम आंध्र प्रदेश की कला का एक रूप है जिसे छड़ी की सहायता से प्रस्तुत किया जाता है और यह एक ग्रामीण नृत्य है जो लयात्मक झुकाव, गीत और संगीत का मिश्रित रूप है। और छोलिया उत्तराखंड के कुमाऊं क्षेत्र में किए जाने वाले नृत्य का एक रूप है। यह मूलतः विवाह के अवसर पर तलवार के साथ किया जाने वाला नृत्य है।
चलिए, जुबिन मेहता किस क्षेत्र से संबंधित है? जुबिन मेहता साहित्य, चित्रकारी, संगीत, पत्रकारी। तो देखिए जुबिन मेहता जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन तीन, संगीत। पश्चिम शास्त्रीय संगीत का निर्देशन करने वाली जुबिन मेहता एक भारतीय निर्देशक है। वह life of the Israel Philharmonic Orchestra के संगीत निर्देशक तथा वेलेंसिया ओपेरा हाउस के मुख्य निर्देशक हैं। चलिए, भारत के राष्ट्रीय फिल्म अभिलेखागार एन एफ ए आई का मुख्यालय कहाँ है? पुणे, चेन्नई, बेंगलोर, मुंबई। तो इसका राइट आंसर होगा पुणे। चलिए, और इसकी स्थापना की गई थी आपका उन्नीस सौ चौंसठ में। निम्नलिखित में से किसका सही मेल नहीं है? महाकाल मंदिर उज्जैन, श्रृंग श्रृंगरे श्रृंगेरी मठ चिकमंगलूर जिला, सूर्य मंदिर कोणार्क, जैन मंदिर खजुराहो। क्या होगा? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन चार, जैन मंदिर खजुराहो। चलिए, कलमकारी चित्रकला का संबंध किससे है? तो कलमकारी चित्रकला का संबंध है दक्षिण भारत में हस्त चित्रित सूती वस्त्र से। तो दोस्तों आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।